Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.2 से क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। फैक्टराइज, ये फैक्टराइज करना है जो आपको एक्सप्रेशन दे रखी है a four minus B four. अब देखिए a four minus B four का हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं होता है। हमारे पास फॉर्मूला होता है a square minus B square का। अगर हम इसको इस फॉर्म में बना देते हैं तो फिर यहाँ पे फॉर्मूला लग जाएगा a plus B A minus B, और यही आपको इस क्वेश्चन में सारे के सारे पार्ट्स के अंदर करना है। तो ए फोर को मैं ए टू की फॉर्म में लिख सकता हूं ना, मैं क्या कर सकता हूं कि ए स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख सकता हूं। इससे क्या होगा, टू इंटू टू फोर हो जाएगा, माइनस ऐसे बी फोर को मैं लिख सकता हूं बी के स्क्वायर का स्क्वायर। तो अभी क्या हुआ है, जो ए और बी मेरे हो गए हैं ना यहाँ पे, जैसे ये फॉर्मूला होता है मेरे पास आइडेंटिटी होती है, यहाँ पे जो ए और बी मेरे हो गए हैं वो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर हो गए हैं। तो इनको मैं ऐसे करके दो ब्रैकेट में लिख सकता हूं। तो इसके मेरे दो फैक्टर्स बनेंगे, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और दूसरा बनेगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। यहां पे थोड़ा आप ध्यान देना कि ए से मेरा मतलब है मेरा पहला नंबर और बी से मेरा मतलब है मेरा दूसरा नंबर। अब पहला नंबर वो होगा जो ब्रैकेट के अंदर होगा। अब यहां जो ब्रैकेट के अंदर है ना वो पूरा ए स्क्वायर है, तो पहले नंबर का स्क्वायर दूसरे नंबर का स्क्वायर, पहले नंबर का स्क्वायर माइनस दूसरे नंबर का स्क्वायर, तो ये इसकी एक्सपेंशन हो गई है। अभी इसके आगे इसमें एक चीज और होगी कि जो प्लस वाला पार्ट है, प्लस का तो कोई फॉर्मूला होता नहीं है हमारे पास, A square plus B square का कोई फॉर्मूला नहीं होता है हमारे पास, तो इस चीज को मैं एज इट इज कॉपी कर दूंगा। लेकिन अगले पार्ट को आप फिर से देखें तो यहां पे फिर से यही आइडेंटिटी लग जाएगी। यहां ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो गया, यानी पहले का स्क्वायर माइनस दूसरे का स्क्वायर। तो इसकी ये आइडेंटिटी होती है कि पहला प्लस दूसरा, दूसरे ब्रैकेट में पहला माइनस दूसरा। तो इसके फिर से दो फैक्टर्स बन जाएंगे। यहां पहला और जो दूसरा नंबर है वही है जो स्क्वायर के नीचे लिख रहे हैं, यानी कि ए और बी। तो इसके दो फैक्टर और बन जाएंगे, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इन वाले पार्ट्स में आपके साथ यही होगा कि पहले आप जो फोर वाली चीज है उसे आप टू में बदलेंगे और उससे फिर दो फैक्टर्स बनेंगे, उनमें से एक प्लस वाला आएगा जिसका आपको कुछ नहीं करना है, लेकिन जो माइनस वाला आएगा ना उसमें फिर से आपकी यही आइडेंटिटी दोबारा से लग जाएगी। चलिए सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में भी ऐसे ही करना है। ये P4 है तो P4 को मैं कुछ ऐसा लिखूंगा कि ये किसी का होल स्क्वायर की फॉर्म में दिखाई दे। तो P स्क्वायर का स्क्वायर में लिख सकता हूं इसको।
आगे माइनस है और 81, 81 को मैं लिख सकता हूं नाइन इंटू नाइन, यानी कि नाइन का स्क्वायर, तो इसे मैं नाइन का स्क्वायर लिख सकता हूं। अभी मैंने अपने सवाल को बिल्कुल इस फॉर्म में बना लिया, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ए मतलब पहला नंबर, यहां पहला क्या है, पी का स्क्वायर, ये पूरा जो पी स्क्वायर है ना ब्रैकेट के अंदर, ये मेरा पहला नंबर है, और दूसरा है मेरा नाइन। अब इसमें ये आइडेंटिटी लग जाएगी, पहला प्लस दूसरा, पहला माइनस दूसरा, तो इसके दो फैक्टर्स बनेंगे पी स्क्वायर प्लस नाइन और दूसरा फैक्टर इसका बनेगा पी स्क्वायर माइनस नाइन। अब प्लस वाले का तो हम कुछ कर नहीं सकते, तो ये हम एज इट इज कॉपी कर देंगे, पी स्क्वायर प्लस नाइन, इसका काम यहाँ पे खत्म हो गया। लेकिन ये अभी आगे सॉल्व हो सकता है, क्यों? क्योंकि पी स्क्वायर तो पी स्क्वायर है, ये तो इसकी होल स्क्वायर की फॉर्म में लिखा हुआ है। हाँ, नाइन को हम चेंज कर सकते हैं, नाइन को हम थ्री इंटू थ्री की फॉर्म में चेंज कर सकते हैं, यानी थ्री का जो स्क्वायर होता है वो नाइन होता है। तो यहाँ पे अब इस नाइन को हम थ्री का स्क्वायर बना लेंगे। और फिर से यहाँ पे यही आइडेंटिटी लग गई, ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर, यहाँ पे ए क्या हो गया पी और बी क्या हो गया थ्री, तो इसके दो फैक्टर्स बन जाएंगे। तो इस वाले को तो मुझे कॉपी कर देना है जस्ट ऐसे ही, और आगे वाला इसके दो फैक्टर बन जाएंगे पी प्लस थ्री। मैं अगर पहला दूसरा बोलूं तो पहला प्लस दूसरा और पहला माइनस दूसरा, ये इसके दो फैक्टर्स हो गए। चलिए थर्ड पार्ट पे देखें, थर्ड भी इसी तरह का है, यहां भी आपको फोर दिखाई दे रही होगी पावर। तो पहले मैं इसे टू में बदलूंगा, तो x का स्क्वायर करूंगा और इसका स्क्वायर कर दूंगा माइनस, यहां पे भी ऐसा ही किया जाएगा, y प्लस जेड, पहले मैं इसका स्क्वायर कर लूंगा और फिर इस सारे का पावर में स्क्वायर लगा दूंगा। तो मैंने इसके ये स्क्वायर की फॉर्म में बना लिए हैं। अभी यहाँ पे मेरा पहला और दूसरा क्या है, पहला वो है जो पहले ब्रैकेट में है एक्स स्क्वायर, दूसरा y plus z whole square, ये मेरा दूसरा है। तो इनको पहले मैं a प्लस बी की फॉर्म में लिख लेता हूं। तो पहला प्लस दूसरा यानी कि y प्लस z का होल स्क्वायर, ये लिख लिया मैंने पहले का स्क्वायर, सॉरी पहला प्लस दूसरा। अभी मुझे करना है ये वाला, यानी पहला माइनस दूसरा। पहला क्या है एक्स स्क्वायर और माइनस दूसरा क्या है, ये पूरा का पूरा जो ब्रैकेट के अंदर है y प्लस z और इसका होल स्क्वायर। ये मैंने इसके दो फैक्टर्स बना लिए। अभी जो प्लस वाला है इसका तो हम कुछ करेंगे नहीं, ये एज इट इज कॉपी कर देते हैं, x plus और ब्रैकेट में y plus Z का स्क्वायर, और ये इसका काम यहाँ पे ख़त्म हो गया। लेकिन ये अभी फिर से एक्सपेंड होगा। फिर से क्यों एक्सपेंड होगा? यहाँ आप देख रहे होंगे कि x के ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है और यहाँ y plus Z के ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है, यानी यहाँ फिर से आइडेंटिटी लग जाएगी a square minus B square की। A मतलब पहला, b मतलब दूसरा। तो पहला यहाँ पे x हो गया और दूसरा ये पूरा हो गया, y plus Z जो है मेरा, ये मेरा b हो गया। तो इसके जब दो फैक्टर बनेंगे तो वो होंगे x plus y plus z, ये छोटा ब्रैकेट बना के मैं ऐसे लिखूंगा इसको, और ये पूरा बड़ा ब्रैकेट a plus और ये हो गया b। इसी तरह से a माइनस और ये मेरा b हो गया y plus z। तो इस वाले के ये दो फैक्टर्स हो गए। अब इसको कुछ सॉल्व कर लेते हैं आगे थोड़ा सा और, इसे तो एज इट इज कॉपी करेंगे। देखिए इसे करने को हम सॉल्व भी कर सकते हैं पहले वाले को, क्योंकि यहाँ पे होल स्क्वायर लग रहा है ना, तो यहाँ हम फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है। वो खुल के जो है ना y और z की फॉर्म में ही आएगा और ये x स्क्वायर की फॉर्म में है। इससे जो नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है ना, उसमें आपको ये खोलना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ x है और यहाँ भी x है, तो वो सॉल्व हो जाएगा। यहाँ x है, यहाँ y है, यहाँ z है, तो इसको एक्सपेंड करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसे आप ऐसे ही रखें। इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं। X का x हो गया, प्लस का प्लस हो गया और ये y का y, फिर प्लस और प्लस प्लस हो गया और ये z का z, यानी प्लस जो बाहर है ना ये मल्टीप्लाई में है, तो प्लस y हो गया, प्लस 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 हो गया और ये z हो गया। इसी तरह यहाँ भी आपको ध्यान देना है, x का x हो गया, ये माइनस वाई इन दोनों पे इफेक्ट डालेगा। माइनस वाई जब प्लस वाई से टकराएगा तो माइनस का y बनेगा, माइनस जब माइनस माइनस ये बाहर वाला जब प्लस जेड से टकराएगा तो प्लस और माइनस हो गए हैं माइनस और ये z बन जाएगा। तो इसमें आपको लास्ट में साइन का भी बड़ा ध्यान रखना होगा। चलिए इसके बाद ये इसका आंसर हो गया, इसके तीन फैक्टर्स आ गए। इसके बाद करते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट बिल्कुल इसी के जैसा है, बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही है और इसी तरह से आपको करना है। यहां भी फोर की पावर दिख रही होगी आपको ये, तो x का स्क्वायर का स्क्वायर कर लेंगे पहले, फिर माइनस यहाँ x माइनस जेड इसे अंदर ले लेंगे और इस सारे का स्क्वायर कर देंगे, तो a square minus B square की फॉर्म में अभी ये बन गया। यहाँ a मेरा क्या है, जो ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है, यानी कि x स्क्वायर, और b मेरा क्या है यहाँ पे, ये पूरा का पूरा x minus z whole square, ये पूरा b है, और इसकी एक्सपेंशन होगी a प्लस बी, यानी एक बार जुड़ जाएंगे और a माइनस बी एक बार ये माइनस हो जाएंगे। तो x स्क्वायर के अंदर x स्क्वायर में प्लस हो जाएगा एक बार ये वाला सारा ब्रैकेट x माइनस z का होल स्क्वायर।
और दूसरे ब्रैकेट में ये माइनस हो जाएँगे, यानी एक्स स्क्वायर में से माइनस हो जाएगा सेकंड वाला, ये जो पूरा है x minus Z का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे मैंने पीछे बताया था ना आपको कि यहाँ x और x आ गए, तो इस ब्रैकेट को हम सॉल्व कर सकते हैं। इसे हम सॉल्व कर लें तो x स्क्वायर तो एज इट इज आ गया। यहाँ फिर से एक आइडेंटिटी लग रही है, x माइनस जेड वाली आइडेंटिटी लग रही है, यानी a माइनस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लग रही है। वो होती है a का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B. यहाँ a और b मेरे x और z है, तो ये x का स्क्वायर हो गया प्लस ये z का स्क्वायर हो गया और माइनस का माइनस टू का टू और x और ये z हो गया। तो ये ऐसे मैंने इसको यहाँ सिंप्लीफाई कर लिया। मेन काम है यहाँ पे। अब यहाँ फिर से आपको ध्यान देना है, देखिए यहाँ पे आइडेंटिटी लग रही है आपकी A square minus B square की। अभी जो a हो गया है यहाँ पे वो हो गया है सिर्फ x, और जो b हो गया है वो हो गया है सिर्फ x माइनस जेड। तो एक बार x के अंदर प्लस हो जाएगा x माइनस जेड एक ब्रैकेट में, और एक ब्रैकेट के अंदर x के अंदर माइनस हो जाएगा x माइनस जेड। अब इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पे x और x स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया है टू एक्स स्क्वायर, और बाकी तो ये अनलाइक टर्म है, एज इट इज कॉपी हो जाएगा z square minus two x और ये z। इसे सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये x है, ये प्लस और अंदर प्लस है, ब्रैकेट में है ना दो टर्म्स, तो प्लस प्लस से टकराएगा तो प्लस ही आएगा और ये x हो गया। यहाँ प्लस माइनस से टकराएगा तो माइनस हो जाएगा और ये z हो गया। आगे देखें x का x, ये माइनस इस प्लस से टकराएगा, माइनस प्लस x से टकराएगा तो माइनस का x हो गया, फिर ये माइनस माइनस से टकराएगा तो प्लस हो गया और ये z का z हो गया। प्लस माइनस का बहुत ध्यान देना होगा आपको इन क्वेश्चंस के अंदर। ये ये जो वाला ब्रैकेट है पहला, ये मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूं, तो ये जस्ट मुझे कॉपी ही करना है और कुछ नहीं करना है इसके अंदर। आगे देख लीजिए, आगे x प्लस एक्स हो गया है टू एक्स और ये माइनस जेड, ये इसका सिंप्लीफिकेशन हो गया। नेक्स्ट ब्रैकेट में देखें तो प्लस का x है और माइनस का x है, तो प्लस माइनस के तो कट ही गए, यहां सिर्फ z बच गया बस। अब इससे अलग इसके अंदर कुछ भी सॉल्व नहीं होगा, जो है यही आपका आंसर है। तो ये ब्रैकेट पूरा सॉल्व हो चुका है, इसे सिंप्लीफाई किया गया है और ये सिंप्लीफाई होके z हो गया, ये इसका आंसर है। फिफ्थ पार्ट देखें, फिफ्थ पार्ट और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें तीन टर्म्स हैं और इन तीन टर्म्स के अंदर हमें कुछ ऐसा फॉर्मूला बनाना है ताकि हमारा Factorization हो जाए। तो जो फोर वाली टर्म्स है ना, फोर वाली टर्म्स पे आपको ध्यान देना होगा, इन्हें स्क्वायर की फॉर्म में बनाना है।
ये ए स्क्वायर का होल स्क्वायर बना दिया तो ए फोर हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ ये जो बी है, इस बी के स्क्वायर का अगर होल स्क्वायर बना दे तो बी की पावर टू टू ज़ार फोर हो जाएगी। अब यहाँ से मुझे क्या मिल गया है कि ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर और बीच में लिखा हुआ है माइनस टू, और ए और बी की जगह देखिए ए स्क्वायर और बी स्क्वायर लिखे हुए हैं, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, और ये प्लस है यहाँ पे। तो इस फॉर्मूले को जरा यहाँ से इससे कंपेयर कीजिए आप, A square plus B square, ये A square plus B square और माइनस टू ए बी, ये इस फॉर्म का सवाल बन गया है जहाँ पे ए और बी यानी कि पहला और जो दूसरा नंबर है ना वो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर है। तो इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं, पहले का, हाँ, पहला नंबर माइनस दूसरा नंबर और इस सारे का होल स्क्वायर। ये ऐसा ना हो के ऐसा है, क्योंकि जो ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू है ना यहाँ पे वो ए स्क्वायर है, यहाँ सिर्फ ए है, तो A square minus B square का ये होल स्क्वायर हो गया। अभी अंदर अंदर ब्रैकेट में अगर आप सिर्फ देखें तो वहाँ पे आपका ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, A square minus B square, यानी इसके ये दो फैक्टर्स बन जाएँगे, तो वो बनेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी। ये ब्रैकेट के अंदर की बात कर रहा हूं मैं, अभी इसके सारे के ऊपर ये टू बाकी है, ये टू लगा हुआ है, बस इसके ये दो फैक्टर्स बन गए हैं। अभी ये दो फैक्टर्स हैं और इनके ऊपर स्क्वायर है, तो इस बात का ये मतलब है कि ये वाला फैक्टर भी दो बार है और ये वाला फैक्टर भी दो बार है, तो अलग-अलग करके लिख दूँगा मैं, ए प्लस बी ये भी दो बार है और ए माइनस बी ये भी दो बार है, ये इसके दो फैक्टर्स हो गए। तो क्वेश्चन खत्म, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।